हेलो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ फ्रेंड्स। अभी मैं कुछ कर रही थी काम और wastematerial की जो है चीज़ों को सबको अरेंज कर रही थी। तो देखिए मेरे गार्डन में बहुत सारा कबाड़ है। कबाड़ का मैं क्या करती हूँ दोस्तों, किस तरीके से इनमें पौधे लगाती हूँ, कौन-कौन से पौधे लगाती हूँ, आज वीडियो में यही सब शेयर करने वाली हूँ। वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो अगर थोड़ा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। अगर मेरे मित्र कुछ wastematerial की गार्डनिंग करना चाहते हैं, wastematerial की वीडियोस पसंद करते हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसमें आपको अधिकतर जो है wastematerial की वीडियो ही, अ, देखने को मिलती हैं। क्योंकि मैं wastematerial gardening करना पसंद करती हूँ, कूड़े कचरे में किसी भी चीज़ को फेंकना पसंद नहीं करती हूँ। तो अगर आप भी wastematerial gardening से अपनी गार्डनिंग की शुरुआत करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूज़फुल होने वाला है। तो चलिए देख लेते हैं मेरे गार्डन में ऐसे कबाड़ हैं कि जिनमें कौन-कौन से पौधे मैंने लगाए हुए हैं। बहुत सारी अनगिनत चीज़ें हैं दोस्तों, और कौन-कौन से पौधे इनमें लगे हुए हैं, रिजल्ट कैसा है, सब कुछ मैं इस वीडियो में आपसे शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले दोस्तों मैं कर लेती हूँ यहाँ से शुरुआत। ये देखिए, ये है छोटी सी, अ, दो ली, अ, आधा लीटर वाली बॉटल, सॉरी दोस्तों, और इसमें मैंने देखिए रेन लिली लगाया हुआ है। और रेन लिली में देखिए, अ, बरसात में फ्लावरिंग होती है, बल्ब के द्वारा ये पौधा जो है लगाया जाता है और इनके बल्ब जो है मल्टीप्लाई होते रहते हैं। मैं अपनी हर वीडियो में जो है रेन लिली का पौधा आप लोगों से शेयर करती रहती हूँ। ये एक बहुत ही परमानेंट प्लांट भी है और बहुत ही हार्डी प्लांट भी है। और देखिए इसमें जो है कलियाँ भी बनने लग गई हैं। ये देखिए, ये आप देख रहे हैं पिंक कलर की इसमें एक कली यहाँ बनी है और एक कली इसमें यहाँ बनी है। ये देखिए यहाँ पर ये तो, अ, दोस्त यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर पिंक कलर का ये कली यहाँ बनी है। तो ये मल्टीप्लाई तो होता ही रहता है और एक बल्ब से इसके अनगिनत पौधे तैयार हो जाते हैं। आने वाले समय में आप देखिएगा कि आपके गार्डन में इसके, अ, अनगिनत पौधे जो है तैयार हो गए हैं। तो ये पौधा आप जो है आधा लीटर की bottle हो चाहे एक लीटर की bottle हो, आप किसी भी प्रकार की bottle में लगा सकते हैं। आप दो लीटर की bottle में भी इस पौधे को लगा सकते हैं। ये देखिए, ये एक और एक लीटर की bottle है, ये देखिए, और इसमें भी मेरा रेन लिली लगा हुआ है। रेन लिली जो है बहुत ही हार्डी प्लांट भी है और बहुत ही इजीली जो है ग्रो हो जाता है। इसीलिए मैं इस पौधे को जो है अपने, अ, गार्डन में लगाती रहती हूँ, चाहे वो बेकार की बोतलें हों, बेकार का कबाड़ हो, कुछ भी हो, सब में मैं रेन लिली को आसानी से लगा लेती हूँ। ये देखिए, ये एक भिन्न तरीके का पाँच लीटर का डिब्बा है दोस्तों। अ, ये जो है, अ, बैगन का पौधा है। ये जो हमारे घर में, अगर आप लोगों के घर में कोई जिम वगैरह जाते होंगे तो इस तरीके के प्रोटीन के डिब्बे होते हैं। ये बहुत ही मजबूत होते हैं फ्रेंड्स। ये इतना मजबूत है, था ये डिब्बा कि इसको मेरे को काटने में बहुत परेशानी हुई। ये देखिए, ये जो मैंने कटिंग जब इसकी की थी तो मेरे को बहुत, अ, परेशानी हुई थी इस डिब्बे को काटने के लिए। तो आप समझ सकते हैं कि ये डिब्बा कितना मजबूत होगा और ये आराम से जो है चार से पाँच साल ये बेकार की चीज़ें चलती रहती हैं और इनमें जो है पौधे भी बहुत ही अच्छे से जो है ग्रो करते रहते हैं।
और आपको रिजल्ट भी बहुत ही अच्छा मिलता है। तो आप इन बेकार की चीज़ों को, इन कबाड़ को कूड़े कचरे में मत फेंकिए दोस्तों, इनमें जो है बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलता है। मैं आपको दिखाती हूँ कि देखिए इस कबाड़ के डिब्बे में आप ये जो पौधा आप थोड़ा सा देख रहे हैं, ये गिलहरी <clears throat> सॉरी दोस्तों, गिलहरी ने किया है इसका काम इस तरीके से। एक ही पॉट में देखिए ये बेकार का पाँच लीटर का डिब्बा है और ये देखिए इसमें बैगन लगे हुए हैं। ये देखिए छोटे छोटे आप देख रहे हैं, एक बैगन यहाँ लगा हुआ है, एक बैगन देखिए ये यहाँ पर आ रहा है और एक बैगन देखिए यहाँ पर भी बन रहा है। ये आप देख रहे हैं ये छोटा सा ये ये बैगन भी बन रहा है। तो एक wastematerial के कंटेनर में बैगन के पौधे भी मेरे चल रहे हैं। और भी मैं आपको दिखाऊंगी, यहाँ पर आप देखिए ये है, ये है बहुत सारा wastematerial. यहाँ पर भी बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। ये देखिए ये बेकार का ग्रो बैग है दोस्तों, जो हमारे घर में मक्किन्स वगैरह आती है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें आती हैं जो इन बेकार की ग्रो बैग में आता है। तो मैं किसी को नहीं फेंकती हूँ, सबका यूज़ अपनी गार्डनिंग में करती हूँ। और ये मैंने जो पौधे हैं ये अभी कटिंग से कुछ समय पहले ही लगाए हैं। ये देखिए ये, और इतना अच्छा रिजल्ट है दोस्तों, क्योंकि अभी बरसात थी, बरसात में जो भी पौधे हम कटिंग से लगाते हैं उनका रिजल्ट बहुत ही शानदार मिलता है। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये बेकार के बैग में लगा हुआ ये पौधा। कौन कहता है दोस्तों कि इन बेकार की चीज़ों में जो है पौधे ग्रो नहीं होते हैं या हमें इनमें हरियाली देखने को नहीं मिलती है। दोस्तों इनमें हरियाली भी देखने को मिलती है और ये बहुत ही अच्छे से पौधे इनमें चलते रहते हैं। देखिए कटिंग का लगा हुआ पौधा बरसात में इतनी खूबसूरती के साथ देखिए बेकार के ग्रो बैग में ये ग्रो कर रहा है। और मैं आपको दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, ये देखिए यहाँ पर ये भी, ये देखिए ये एक और बैग है जिसमें कॉर्नफ्लेक्स वगैरह आता है, कुछ इस तरीके की चीज़ें आती हैं। तो वो डिब्बे भी मैं बिल्कुल नहीं फेंकती हूँ ग्रो बैग। और इसमें भी देखिए मैंने कटिंग का लगाया हुआ पौधा है, कितनी खूबसूरती के साथ देखिए इस ग्रो बैग में ये ग्रो कर रहा है। तो आप जो है इन बेकार के ग्रो बैग को भी बिल्कुल मत फेंकिए, ये बहुत ही मजबूत होते हैं, आराम से इनमें पौधे जो है चलते रहते हैं। और एक ये देखिए मेरे गार्डन में दोस्तों इन सब wastematerial की चीज़ों का बहुत अधिक भरमार है, क्योंकि मैं चार से पाँच साल हो चुके हैं इन बेकार की चीज़ों को ग्रो यूज़ करते करते, सॉरी, तो मेरे पास जो है कलेक्शन इन चीज़ों की बहुत अधिक हो चुकी है। और क्योंकि ये इतने लंबे समय तक चलते रहते हैं तो इन ये जो है बिल्कुल बेकार की चीज़ें हैं दोस्तों, कबाड़ है। और इनको आप अगर कबाड़ी को देते हैं तो कबाड़ी हमें कुछ भी पैसा रुपया नहीं देता है, दो से पाँच रुपया देगा, लेकिन उनसे दो से पाँच रुपये से हमें कुछ भी नहीं मिलता है। लेकिन अगर इनमें जब हम पौधे लगा लेते हैं तो इनमें जो है हरियाली देखने को मिलती है और वेस्ट की चीज़ों का यूज़ भी बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोग कर लेते हैं। तो ये देखिए ये भी एक पाँच लीटर का कंटेनर है और इसमें देखिए मैंने गुलदाउदी का पौधा लगाया है। गुलदाउदी का पौधा हर साल मुझे इस तरीके के कंटेनर में फ्लावरिंग भी देता रहता है, तो आप इस तरीके के पाँच लीटर के कंटेनर का यूज़ भी कर सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये अभी रिसेंटली ही मैंने लगाया है, ये है आ, बेकार का टूटा हुआ जार, जो मिक्सी होती है, जब मिक्सी ख़राब हो जाती है तो इस तरीके के जार भी हमारे घर में से निकलते हैं। तो मैंने देखिए उस जार को भी नहीं फेंका है, उसका यूज़ अपनी गार्डनिंग में किया है और उसमें लगा दिया है मैंने ये पौधा। आप देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है इस बेकार के कबाड़ के जार में लगा हुआ ये पौधा। ये गोल्डन हेज का प्लांट है, कटिंग से ये पौधा बहुत ही ईजीली जो है ग्रो कर जाता है। तो मैं इनकी कटिंग को जो है आसानी से लगाती रहती हूँ। और वेस्ट की चीज़ों में जो है मुझे बहुत अच्छा लगता है गार्डनिंग करना। यदि आप वेस्ट की चीज़ों में पौधे लगाना चाहते हैं तो अभी आप गार्डनिंग की शुरुआत कर सकते हैं। सितंबर का मंथ है और ये देखिए, ये पाँच लीटर का जो तेल के डिब्बे होते हैं, ऑयल का केन वो है और इसमें लगाया हुआ है मैंने देखिए गुलदाउदी की कटिंग। ये मैंने तीन कटिंग लगाई थी दोस्तों, तो इसमें से मुझे लगता है दो कटिंग अच्छे से चल गई है, एक कटिंग मेरी नहीं चली है। ये देखिए, तो ये देखिए दो कटिंग मैंने लगाई थी, दोनों ही कटिंग जो है ये चल गई है इस बेकार के कंटेनर में। तो इस तरीके के अगर आपके घर में पाँच लीटर का केन आ रहा है तेल वाला, तो उसको आप मत फेंकिए, उसका यूज़ आप अपनी गार्डनिंग में कर सकते हैं। और ये देखिए, ये बेकार का ग्रो बैग है दोस्तों। जैसे हम खाद वगैरह कभी लाते हैं, वर्मी कंपोस्ट हम लेकर आते हैं, तो इस तरीके के पॉली बैग आते हैं जिनमें खाद आती है, तो मैं उनको भी नहीं फेंकती हूँ। उसमें भी देखिए मैंने ये लगा दिया है गुलदाउदी का प्लांट, कटिंग से लगाया था, तो देखिए कितनी खूबसूरती के साथ इसमें चल रहा है। और ये मैंने कुछ जो बीज लगाए थे वो गिर गए थे, तो ये देखिए ये चौलाई भी इसमें हो गई है। ये लाल वाली भाजी है दोस्तों, इसकी सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है, तो ये भी फ्री के ग्रो बैग में यूज़ लग गई है। तो ये देखिए कितना खूबसूरत रिजल्ट है, ये देखिए। तो इस तरीके की बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों जो कि बिल्कुल वेस्ट होती हैं, आप उनका यूज़ जो है अपनी गार्डनिंग में कर सकते हैं। आप ऊपर देखिए बेकार की बोतलें आपको दिखाई दे रही होंगी, बेकार के च्यवनप्राश के डिब्बे हैं, बिस्किट के डिब्बे हैं, और ये बेकार का तेल का बैग है, <clears throat> ये दो बेकार की बोतलें हैं, ये भी बेकार का bottle है। तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें मेरे गार्डन में वेस्ट है। यहाँ पर भी देखिए बहुत सारा भरमार है वेस्ट का। तो अगली वीडियो में आप लोगों से फिर से शेयर करूँगी कबाड़ की चीज़ें दोस्तों, क्योंकि वीडियो बहुत अधिक लंबा होता जा रहा है। अगली वीडियो में फिर से आपसे यही टॉपिक को लेकर मैं आप लोगों के सामने उपस्थित होंगी कि wastematerial की चीज़ों को आप किस तरीके से अपने गार्डन में यूज़ कर सकते हैं और गार्डनिंग में गार्डनिंग की शुरुआत भी कर सकते हैं। तो bye friends, happy gardening, thank you.